मेरी प्यारी सभी यूट्यूब फैमिली, आज मैं आप लोगों को aate ke papad किस प्रकार से बनाना चाहिए जिससे कि हमारा पापड़ बिना फटे बिना टूटे एकदम परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार हो। इसकी रेसिपी मैं बहुत ही आसान तरीके से समझाने वाली हूँ और इस वीडियो में इतना सरल और आसान तरीके से बताने वाली हूँ कि हर एक चीज़ आपको बारीकी से बताने वाली हूँ, जिसे देखने के बाद अगर आप पहली बार भी aate ke papad बनाने जा रहे हैं तो एक बार में ही परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार हो जाएंगे। बस वीडियो को आप एक बार पूरा अच्छे से देख लीजिए, समझ लीजिए, बिल्कुल देसी तरीके से मैं समझाने वाली हूँ। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप करके मत देखिएगा, नहीं तो कुछ न कुछ छूट जाएगा और फिर आपके पापड़ भी टूट जाएंगे। तो यहाँ पर हमने आटा लिया है, क्योंकि मैंने पहले ही बताया कि मैं आज आपको aate ke papad किस प्रकार से बनाए जाते हैं इसकी पूरी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। वैसे ऑलरेडी इसका वीडियो मेरे चैनल पर अपलोड है, लेकिन मैं आज के वीडियो में छोटी-छोटी टिप्स शेयर करने वाली हूँ जिससे कि आपकी रेसिपी भी एकदम परफेक्ट तरीके से बनकर तैयार हो। वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा। छोटी-छोटी टिप्स बहुत सारी मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ जो कि आप लोगों को आ, काम आने वाली है इस रेसिपी में। तो यहाँ पर हमें सबसे पहले हमने जो गेहूं का आटा लिया है उस आटे को हमें नाप लेना है। नाप के अनुसार अगर हम लोग बनाते हैं तो एकदम परफेक्ट तरीके से हमारी रेसिपी बनकर तैयार होती है। तो यहाँ पर हमें आटा नापना है। जो भी बर्तन है आपके यहाँ, अगर मैं तो अभी समर सीजन चल रहा है और पूरे एक साल के लिए मुझे पापड़ बनाना होता है, क्योंकि दो तीन जगह मुझे देना रहता है, इसलिए मैं इकट्ठे बहुत सारे पापड़ बनाती हूँ, तो इसलिए मैंने आटा ज़्यादा लिया हुआ है। तो ये देखिए मैं चार डिब्बे, मतलब एक डिब्बा जो मेरा है वो लगभग एक केजी का डिब्बा है, तो ये यहाँ चार केजी मैंने आटा लिया है। और उसके बाद में हमें इस आटे में डालना है पानी। तो जो साफ पानी है पानी ले लेना है और आटे में हमें पानी डालकर इसका बना लेना है घोल। बस थोड़ा थोड़ा हमें पानी डालना है, इकट्ठे नहीं डालना है, क्योंकि जैसे ही हम लोग आटे में पानी डालते हैं तो डिगले बन जाते हैं, इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी हमें डालते जाना है और इसे इस तरीके से हमें मिक्स करना है। दोस्तों वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि मैं बहुत बहुत छोटी-छोटी टिप्स आप लोगों को बीच-बीच में शेयर करने वाली हूँ। तो ये देखिए, ये हमें इस तरीके से घोल को बनाकर तैयार करना है, मतलब पूरा आटे को हमें इस तरीके से मिक्स करना है। मतलब पानी हमें जितना ज़रूरत है उतना डालना ही डालना है, क्योंकि पानी।
कि कंजूसी हमें नहीं करना है। तो इस तरीके से हमें घोल तैयार करके इसे ढक देना है। एक दिन के लिए हमें ढक कर रख देना है। अब चलिए एक दिन के बाद हम लोग खोल कर देखते हैं कि हमारा घोल कैसा हुआ। तो देखिए मेरी गंजी छोटी थी तो पूरा गंजी में से पूरा नीचे आ गया था, मतलब पूरा उबाल आ चुका था, क्योंकि अभी गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है, इसलिए मैंने बड़े गंजी में इसको ट्रांसफ़र कर दिया है ताकि ये और उबले तो नीचे ना आए, क्योंकि फिर सफाई भी हमें ही करना होता है, इसलिए मैंने बड़े गंजे में ट्रांसफ़र कर लिया है। और अब हमें इसे ढक कर और एक दिन के लिए छोड़ देना है, मतलब एक ही दिन छोड़ना है। सुबह मैंने खोल कर देखा था पूरा पानी बगरने लग गया था, तो मैंने फटाक से दूसरे गंजी में ट्रांसफ़र कर दिया और फिर ढक के रख दिया। अब ये देखिए इस तरीके से हमें जो ऊपर झाग जो आया है, हमें जो चाय चलनी होती है हमारी, उस चलनी से हमें झाग को पूरा निकाल लेना। दोस्तों ये दूसरा दिन है हमारा, एक दिन पहले ही हमने आटे को घोल कर तैयार किया था। दूसरे दिन हमें ये झाग निकाल लेना और ये जो लाल पानी दिख रहा है, आटे में का लाल पानी ही है, तो ये लाल पानी हमें फेंक देना है। अगर ये लाल पानी भी इसी में रहने देंगे तो हमारे पापड़ भी लाल बनेंगे, इसलिए इस पानी को हमें फेंक देना है। पानी को फेंकने के बाद में देखिए हमारा सफ़ेद सफ़ेद घोल यहाँ पर दिख रहा है। अब इसमें हमें दूसरा पानी साफ वाला फिर ऐड कर देना है और इसे फिर एक रात के लिए हमें ढककर छोड़ देना है। बहुत जल्दी बन जाते हैं हमारे aate ke papad, ज़्यादा समय नहीं लगता है, तीन दिन की रेसिपी है ये। तो देखिए तीसरे दिन हमें इस प्रकार का, मतलब दूसरे दिन हमें इस प्रकार का पानी आ गया, मतलब एकदम साफ हो गया है हमारा पानी। तो बस इस पानी को भी हमें निकाल कर फेंक देना है, नहीं तो हमारे पापड़ बहुत खट्टे हो जाएंगे। तो बस उस पानी को निकाल दिया है और दूसरा जितना हमने पानी निकाला है उतना ही पानी हमें दूसरा साफ वाला फिर इसमें ऐड कर देना है। अब देखिए ऐड हमने पानी कर दिया है, मतलब दो दिन की हमारी प्रोसेस हो गई है। अब ये हमारी तीसरे दिन की प्रोसेस है। तो तीसरे दिन में हमने जो पानी में मतलब घोल तैयार करके रखा है, पानी चेंज चेंज दो बार हमने पानी चेंज किया है और उसके बाद जितना पानी हमने निकाल कर फेंका है उतना ही पानी उसमें ऐड कर दिया है। अब हमें जो पानी छानने वाली जो चलनी होती है वो चलनी लेना है और इस तरीके से घोल को हमें दूध मतलब इसका निकाल लेना है। और ऐसे इस प्रकार से अगर हम लोग धुलते हैं तो पूरे छिलके इसके ऊपर आ जाएंगे, मतलब जो आटे में जो मोटा वाला भाग रहता है तो इस तरीके से हम लोग पानी से धुलते हैं तो ये पूरा ऊपर आ जाएगा।
तो जैसे ही थोड़ा गाढ़ा हो जाए, छनने न लगे, तब हमें हल्का सा थोड़ा पानी डाल देना है दूसरा, और इस तरीके से हमें घोल को न, घोल कर तैयार कर लेना है। और उसके बाद में देखिए ये इस तरीके से हमारा आटा निकलने लगेगा, क्योंकि धुलने के बाद में मतलब नीचे हमारा जो गुंडी में हम लोग धुल रहे हैं उसमें पूरा हमारा दूध जैसे जम जाएगा और ये हमारा आटा इस प्रकार से निकल जाएगा। तो बस इसी प्रकार से हमें पूरे जो हमने आटे को घोल के रखा है उसे धुल लेना है। धुलने के बाद में देखिए ये इस प्रकार से हमारा पूरा धुल कर हमने रेडी कर लिया है। अब जिस गुंडी में हमने धुल कर रखा है उस गुंडी को अच्छे से हमें हिला लेना है, मतलब जैसे धुलते धुलते भी ये दूध इसमें जम जाता है। तो थोड़ा सा घोल जमने के बाद में हमें इसे मिक्स कर लेना है और इस तरीके से हमें गंजी में निकाल लेना है। अब गंजी में निकाल लेना मतलब एक गंजी हमारा धुल कर ये तैयार हो चुका है। अब इसके हमें बनाना है पापड़। पापड़ बनाने से पहले हमें दूसरे गंजी में फिर ट्रांसफ़र कर देना है, बड़ी सी गंजी लेना है, ट्रांसफ़र कर देना है और जो गाढ़ा वाला घोल है उसे, और जितना हमारा घोल था उतना ही पानी हमें दूसरा ऐड करना है। तो ये देखिए मैंने एक गंजी घोल था तो एक गंजी पहले डाल दिया और दूसरे गंजी में हमने साफ वाला पानी डाल दिया। बस अब इसे हमें एक नाइट के लिए ढककर रख देना है, क्योंकि वो जो पानी हमने डाला है वो पानी हमारा ऊपर आ जाएगा और जो गाढ़ा वाला घोल है वो नीचे जम जाएगा। तो ये जो ऊपर वाला पानी जो दिख रहा है, एक गंजी पानी हमने डाला था तो एक गंजी पानी हमें ऊपर वाला जो दिख रहा है उसे हमें दूसरे गंजी में निकाल लेना है। तो चलिए हम लोग दूसरे गंजी में इस पानी को निकाल लेते हैं। ये देखिए हमने इस पानी को निकाल लिया, गाढ़ा घोल हमारा उसी गंजी में अभी रखा हुआ है। तो जो गाढ़ा वाला घोल है उसे हमें फिर दूसरे गंजी में निकाल लेना है। दोस्तों अगर एक बार में अगर आप लोगों को वीडियो समझ में नहीं आएगा तो आप डबल से देखिए, लेकिन इसी प्रोसेस से आप बनाइए, आपके पापड़ कभी भी न टूटेंगे न फटेंगे और एकदम परफेक्ट तरीके से मैं अपनी रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो देखिए दोनों गंजी में गाढ़ा वाला घोल एक गंजी में, एक गंजी में ऊपर वाला पानी हमने निकाल लिया। दूसरे गंजी में हमने जो ऊपर वाला पानी निकाला था उसे हमें गैस पे उबाल आने के लिए रखना है। तो तेज़ गैस करना है हमें और इसे लगभग आधा घंटा हमें पानी को उबालना है। इसमें झाग आएगा तो झाग जब तक के हमारा इस पानी का ख़त्म नहीं होगा तब तक हमें इस पानी को उबालते जाना है और बीच-बीच में हमें चम्मच चलाते रहना है। चम्मच चलाने से हमारा झाग इकट्ठे हो जाएगा और ये जल्दी उबल जाएगा, मतलब पूरा पानी हमारा अच्छे से उबल जाना चाहिए। तो चलिए देखते हैं आधा घंटा लगभग हो चुका है और पानी हमारा ये देखिए बहुत अच्छे से उबल चुका है और साथ में इसमें जो झाग था वो पूरा ख़त्म हो चुका है, मतलब झाग झाग बिल्कुल भी नहीं रहना चाहिए। पूरा आधा घंटा हमारा पानी उबलने के लिए लगा।
अब इसमें से लगभग हमें दो लीटर लगभग दो लीटर पानी हमें अलग निकाल लेना है गरम वाला, क्योंकि जब हम लोग पापड़ का डालते हैं या बनाते हैं तो कभी-कभी बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो जाता है। तो इस पानी को हमें ऐड करने के लिए, क्योंकि ये पका हुआ पानी है, इसलिए हमें इसे अलग निकाल लेना है। ज़रूरत पड़ेगी तो डालेंगे, नहीं तो पानी हमारा वेस्ट ही जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पतला नहीं होना चाहिए। तो देखिए अब जो गाढ़ा वाला घोल था हमारा, उसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। और जो हमने गैस पे पानी को पका के रखा है मतलब, तो उसमें हमें थोड़ा थोड़ा करते थोड़ा थोड़ा करके डालना है और इस तरीके से हमें चम्मच को हिलाते रहना है। बिल्कुल भी इसमें स्पीड कम नहीं होना चाहिए, डालते जाना है, मिलाते जाना है। अगर हम लोग इकट्ठे डाल देंगे और फिर मिलाएंगे तो इसमें गुठली बन जाएगी और फिर वो गुठली फोड़ो फोड़ेंगे तो भी नहीं फूटने वाली है। इसलिए थोड़ा-थोड़ा हमें डालना है और इस तरीके से हमें मिलाते जाना है। तो ये देखिए बिल्कुल एक जैसा हमारा घोल यहाँ तैयार हो गया है। तो बस हमें थोड़ा गाढ़ा लग रहा है तो जो गर्म पानी हमने निकाल कर रखा था उस गर्म पानी को हमें थोड़ा-थोड़ा ऐड करना है और मिक्स करते जाना है। और इसे आधा घंटे से ले मतलब आधा घंटा हमने पानी उबाल कर रखा था। अब हमें इसे लगभग 45 मिनट तक, 40 से 45 मिनट तक हमें इसे पकाना है। लेकिन गैस का फ्लेम हमें एकदम लो कर देना है। जिस समय सॉरी जिस समय हम लोग जो गाढ़ा वाला घोल लाते हैं उसी समय हमें गैस को कम कर देना है और कम पे ही हमें लगभग 40 से 45 मिनट तक इसे मिलाते हुए पकाना है। बिल्कुल भी हमें रुकना नहीं है, बस दो दो सेकंड में हमें घुमाते ही जाना है, क्योंकि अगर नहीं घुमाएंगे तो ये ऊपर आ जाएगा और फिर हमारे पापड़ हो जाएंगे ख़राब। इसलिए बिल्कुल दोस्तों बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, आगे की रेसिपी और आगे मैं बताने वाली हूँ कि क्या ज़रूरी है पापड़ बनाने के लिए। तो ये देखिए इस तरीके से हमें मिलाते हुए इसे पका लेना है। चलिए हम लोग चेक करते हैं कि हमारा पका है कि नहीं। लगभग आधा घंटा हो चुका है। तो आधे घंटे में देखेंगे हम लोग ठंडा पानी डालकर देखते हैं तो इसमें गड्ढे पड़ने लग जाते। इसका मतलब ये है कि अभी इसमें और थोड़ा टाइम लगेगा। उंगलियां डालकर देखते हैं ठंडे पानी में डुबाकर तो ये चिपक रहा है, मतलब इसे और हमें 10 से 15 मिनट तक पकाने की ज़रूरत है। मतलब मैंने टोटल बताया कि 40 से 45 मिनट लगता ही लगता है इसमें। बिल्कुल भी जल्दबाजी बिल्कुल मत कीजिएगा, अगर जल्दबाजी करेंगे तो आपके पापड़ टूटने ही वाले हैं, इसलिए जल्दबाजी नहीं करना है। तो ये देखिए हम लोग फिर डबल से डालकर देख रहे हैं उंगली, बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है, मतलब ये परफेक्ट हमारा 45 मिनट में पक कर रेडी हो चुका है। बस अब ये हमारा रेडी कंप्लीट हो चुका है। अब इसके बाद में हमें डालना है मसाले। तो यहाँ मैंने एक चम्मच जीरा ले लिया है, नमक और लाल मिर्ची मतलब कूटी हुई और इसमें मैंने एक चम्मच सौंफ डाल दिया, जिससे हमारे पापड़ का बहुत ही ज़्यादा टेस्ट अच्छा आने वाला है। तो बस इस तरीके से हमें सारे मिर्ची, नमक, सौंफ, जीरा मिक्स करके हमें बस पाँच मिनट तक हमें इसे और गैस पे रहने देना है और उसके बाद हमें गैस को कर देना है बंद। और बस हमें ज़्यादा ठंडा नहीं होने देना है। अगर ज़्यादा ठंडा हो जाएगा तो ये और गाढ़ा आ जाएगा। तो इस तरीके का हमारा पतला होना चाहिए। तो हमारे पापड़ ना ज़्यादा मोटे होंगे और ना ही पतले होंगे। एकदम परफेक्ट तरीके से हमारा आज चिक बनकर तैयार हुआ है। यहाँ हमने पॉलीथीन डाल ली है, मतलब जो पन्नी रहती है ना, पन्नी पे हम लोग जो पापड़ डालते हैं तो बस पन्नी हमने डाल ली है और पंखे की हवा में ही सुखाना है। तीन से चार घंटे में आराम से हमारा पापड़ सूख कर रेडी हो जाता है, क्योंकि अभी इतनी ज़्यादा गर्मी है कि पापड़ जब हम लोग डालते हैं तो पूरे पसीना पसीना हो जाते हैं। और वाकई में ये गर्मी के मौसम में ही ये सारी रेसिपियाँ बनती है। हालत तो बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है, लेकिन साल भर के लिए स्टोर करने के लिए बनाना होता है तो मेहनत तो करना ही पड़ता है। तो बस छोटे बड़े मोटे पतले जिस भी आकार में बनाना है आप पापड़ बनाकर रेडी कर लीजिए। तो देखिए मेरे यहाँ पूरे पापड़ मैंने यहाँ डालकर घर में ही तैयार कर लिए है। पंखे की हवा में तीन से चार घंटे में सूख कर ये तैयार हो जाएंगे। और उसके बाद में हमें दूसरे दिन जब हमें स्टोर करना रहेगा तब हमें दो से तीन घंटे धूप दिखा देना है और फिर हम लोग को पैक करके रख देना है। तो दोस्तों आज की रेसिपी आप लोगों को कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए। और आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल भी ना जाए। और जो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिए और अपने दोस्तों को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं ऐसी ही एक नई रेसिपी के साथ में। और आज के जो हमारे जो पापड़ बने हुए हैं आटे के, बिल्कुल भी देखकर ऐसा नहीं लग रहा है कि ये aate ke papad है। ऐसा लग रहा है कि हम लोग जो सूजी या फिर इसके चावल के या फिर मैदे के बनाते हैं ना, उस प्रकार से लग रहे हैं।